अगली खबर में बात करते हैं आयोध्या की जहां जनपत की कैंट पुलिस क्राइम ब्रांच वप सर्वी लांस टीम को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है चार पहिया वाहन चोरों के अंतर जनपदी ये गैंग का परदा फास करते हुए छे सातिर चोर गिरफतार किये हैं जिनकी गिरफतारी गचोर पूर रिल्वे क्रॉसिंग के पास हुई है पकड़े गए सभी सातिर चोर गोंडा बस्ती आयोध्या वावारा नसी के रहने वाले हैं वही इनके पास से एक स्विफ्ट डिजायर कार, एक बलेनो कार वा एक महिंद्रा एक्स यूवी कार तथा तीन लाग संतानवे हजार रुपे भी बरामद वा तीन आधार कार्ड, दो पैन कार्ड, एक वोटर आईडी और दो तमंचा जिंदा कार्टूस भी बरामद हुए ह मामले की जानकारी देते हुए, S.P.C.T. मधवन सिंग ने बताया कि विगत दिनों में थाना कैंट वा कोतवाली नगर में ट्रकों की चोरी हुई थी, इस ट्रकों की चोरी को लेकर पुलिस अधिक्छक के द्वारा टीम गठित की हुई थी, जिसमें तीन टीमों का गठन आता, छे सातिर चोरों को गिरफतार कर लिया गया है, अभी इनके तीन और साथी सेस हैं, S.P.C.T. ने बताया कि इस गैंग का मुख्य मास्टर माइन माधव गिरी तथा अमरेश बहादूर है, पकड़े गया छे सातिर चोरों के उपर गंभीर धाराओं के मुकदमा दर्ज कर लिये गये हैं. च्छे अवियुक्तों को गिरफतार करने में शखलता गिराप्त हुई है, इनके पास से लगभग 3,97,000 रुपए बरामद हुआ है, तीन अमंचे बरामद हुए हैं, ये पीछे जो गाडियां आप देख रहे हैं, ये जो घटना में प्रियुक्त गाडियां हैं, वो से इनको गिरफतार किया गया है, जो ने ये बताया है कि इस जनपद में इन्होंने लगभग 5 ट्रकों को चूरी किया था, और ये ट्रक ले जाकर किसी दूसरे लिंकिज से उसको बेशते थे और फिर वो कवाड़ी के माध्यम से उन ट्रकों को काड़ देख रहने वाले हैं ये अलग-अलग जनपदों के रहने वाले हैं, इसमें कुछ अयुद्या जनपद के रहने वाले हैं, कुछ गोंडा के रहने वाले हैं, जिसमें ऐसे कुछ बनारस के रहने वाले हैं, अभी इनके तीन और साथी हैं जिनको हमें गिरफतार करना से इसे उनको भी सी गिरफता झाल झाल